नमस्कार साथियों, आज से हम एक नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जो कि है marking and marking tools, और जिसमें हमारा topic है marking media. So marking media क्या होता है? जब भी हम वर्कशॉप में जॉब बनाते हैं सो उसके लिए सबसे पहले ड्राइंग बनाया जाता है और ड्राइंग के अनुसार हमें उस जॉब के ऊपर marking करनी होती है। तो जिससे हमें पता चलता है कि हमें क्या क्या ऑपरेशंस जॉब पे करने हैं, जॉब की शेप एंड साइज़ क्या क्या है, जॉब के डायमेंशंस क्या क्या है। सो, जितनी हमारी जॉब की <clears throat> drawing accurate होगी जिससे हमें marking करनी होती है, और जितनी हमारी marking एक्यूरेट होगी उससे हमारा जॉब ज़्यादा एक्यूरेट, ज़्यादा करेक्ट बन पाएगा। सो, जॉब के ऊपर marking की विजिबिलिटी होना ज़रूरी होता है, क्योंकि जो हम marking करते हैं अगर हम उसे अच्छे से देख नहीं पाएंगे तो हम उस जॉब को ऑपरेशन अच्छे से नहीं कर पाएंगे। सो जॉब की विजिबिलिटी अच्छी होने के लिए एक media, एक पदार्थ का यूज़ किया जाता है जिसको marking media कहते हैं। <clears throat> सो marking media के कुछ अलग अलग types होते हैं, जिसमें कि White wash है, Prussian Blue है, Copper sulphate है, Cellulose laquer है, Spirit warnish है, Marking blue है। ये कुछ marking media के अलग अलग प्रकार है। सो इसमें सबसे पहला आता है white wash. So white wash जो marking media होता है उसमें चॉक पाउडर और पानी को मिक्स किया जाता है। चॉक पाउडर यानी कि जो चॉक होते हैं जिससे हम ब्लैक बोर्ड पे लिखते हैं वो वाला चॉक, उसकी पाउडर और पानी को मिक्स किया जाता है। उसमें दूसरा तरीका होता है कि चॉक पाउडर और मिथाइलेट स्पिरिट को मिक्स किया जाता है। और उसमें एक तीसरा तरीका होता है जो कि लीड पाउडर और टर्पेंटाइन को मिक्स करके बनाया जाता है। <clears throat> ये जो marking media है उसको सूखने के लिए कम टाइम में ये सूख जाता है, यानी कि ज़्यादा टाइम इसको सूखने के लिए नहीं लेता है। और इसका यूज जो होता है वो फोर्जिंग, कास्टिंग किए हुए रफ सरफेस वाले जो जॉब होते हैं उसके ऊपर किया जाता है। जहाँ पे हमें एक्यूरेसी में जॉब बनाना होता है वहाँ पे इसी marking media का यूज़ नहीं किया जाता है। उसके बाद में आता है Prussian Blue. Prussian Blue का जो यूज़ होता है वो फाइलिंग और मशीनिंग किए हुए पार्ट्स के ऊपर marking करने के लिए किया जाता है। इससे जो marking की जाती है वो अच्छे से दिखती है, नीट और क्लीन दिखाई देती है <clears throat> और इसको सूखने के लिए ज़्यादा टाइम लग जाता है। जहाँ पे ज़्यादा एक्यूरेसी में हमें जॉब बनाना होता है वहाँ पे marking करने के लिए इस marking media का यूज़ किया जाता है। तीसरा आता है copper sulphate. Copper sulphate और पानी के साथ में नाइट्रिक एसिड की दो तीन बूंदें इसमें मिलाई जाती हैं। ये जो marking media होता है ये बहुत स्टिकी होता है, यानी कि जॉब की सरफेस के ऊपर अच्छे से ये चिपक जाता है। और तीसरा आता है कि इसमें नाइट्रिक एसिड होने की वजह से इसमें पॉइजनस प्रोसेस होती है और ये marking media, इस marking media का अप्लाई करने से पहले हमें इसको अच्छी तरह से सूखा लेना चाहिए, क्योंकि जब हम marking कर रहे होते हैं तब इस ये marking media marking tools के ऊपर लग सकता है। सो, क्योंकि ये जहरीला होता है तो उससे हमारे हाथ को या फिर फेस को लग सकता है, इसलिए उसको अच्छे से सुखा लेना चाहिए। आता है cellulose laquer. Cellulose laquer का यूज़ मेटल और कारपेंट्री जॉब में के ऊपर marking करने के लिए किया जाता है। ये अलग अलग तरह के अलग अलग कलर में अवेलेबल होता है और जो यानी कि कम टाइम में ये सूख जाता है। उसके बाद में आते हैं Spirit warnish. Spirit warnish को रॉकेल के साथ मिक्स किया जाता है और जो छोटे साइज़ के जॉब होती है उसके ऊपर marking करने के लिए इसका यूज़ होता है। जहाँ पे एक्यूरेसी की ज़रूरत होती है यहाँ पे इसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद में आती है Marking blue. Marking blue एक ब्लू कलर का मार्कर होता है जो कि जिससे हम आसानी से जॉब के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं और ये बहुत जल्दी सूख जाता है। उसके बाद में आते हैं कि marking media का अप्लाई करते समय हमें कौन कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो जो marking media का लेयर हम जॉब के ऊपर अप्लाई करते हैं उसकी जो थिकनेस होती है वो ना तो कम होनी चाहिए ना तो ज़्यादा होनी चाहिए, जिससे कि हमारे जॉब की एक्यूरेसी मेंटेन रहे। जो marking media हम लगा रहे थे वो जॉब के टोटल सरफेस पे, जो पूरा सरफेस होता है उसके ऊपर लगा हुआ होना चाहिए। Copper sulphate का यूज़ करते समय हमें अपने हाथों को चेहरे पे या फिर आँखों पर या फिर इधर उधर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि वो पॉइजनस होता है। Marking media का यूज़ करने के लिए ब्रश का यूज़ करना होता है। उसके बाद में जो marking media हम यूज़ कर रहे होते हैं उसको फोर्टी जो जॉब होता है उसके forty five angle forty five degrees में हमें उसको लगाना होता है, ताकि जो जॉब के ऊपर हम वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन की marking करेंगे वो हमें अच्छे से साफ़ सुथरी दिखे। तो यही था आज के वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, जो कि है marking मेथड। जो फ्लैट और राउंड सरफेस की जॉब होती है उसके ऊपर हमें marking करने के लिए कौन कौन सी मेथड यूज़ करनी होती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही में बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। <clears throat> मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।